देखिए स्टूडेंट, क्लास इलेवेंथ का चैप्टर नंबर टेन आपको स्ट्रेट लाइन स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। ध्यान से देखिएगा कि इसमें क्या है। सबसे पहले ना कुछ क्लास टेंथ के इसमें फॉर्मूलाज हैं आपके बेसिक बेसिक, जैसे कि क्या था आपका डिस्टेंस फार्मूला। डिस्टेंस फार्मूला जैसे आपका P एक पॉइंट है x one comma y one और Q एक सेकेंड पॉइंट है जिसको हम x two comma y two कह रहे हैं। और अगर आप पी क्यू फाइंड करना चाहते हैं यानी कि डिस्टेंस बिटवीन पी क्यू, तो फॉर्मूला होता था आपका x two minus x one का होल स्क्वायर और plus y two minus y one का होल स्क्वायर, किसके अंदर, स्क्वायर रूट के अंदर। जैसे अगर मेरे को यहाँ पर एक एग्जांपल ले लेते हैं फटाफट, आपने P late कर लिया टू कॉमा थ्री और जबकि Q, Q late कर लिया आपने बेटा फाइव कॉमा माइनस टू, ठीक है। तो अब आप देखिएगा ये आपका एक्स वन वाई वन है और ये क्या बेटा आपका एक्स टू और वाई टू है। तो अगर इनके बिटवीन डिस्टेंस फाइंड करनी पड़ जाए तो आप कैसे करते थे, आपको मैं याद दिला देता हूँ। X two minus x one यानी फाइव माइनस टू, तो फाइव माइनस टू और इसका होल स्क्वायर, इसी तरह माइनस टू माइनस थ्री का भी होल स्क्वायर। तो यहाँ से क्या आएगा आपका, देखिएगा इसके बिटवीन डिस्टेंस फाइव में से टू गया थ्री, थ्री का स्क्वायर कितना स्टूडेंट नाइन, और ये कितना माइनस फाइव, माइनस टू और माइनस थ्री कितना आपका माइनस का फाइव, तो माइनस फाइव का स्क्वायर क्या होगा ट्वेंटी फाइव। तो अब आप ये देखिए इनको ऐड करेंगे तो कितना आएगा आपका रूट के अंदर थर्टी फोर, ठीक है। ये हमारा आंसर आ गया। तो डिस्टेंस फॉर्मूले का इस्तेमाल हो सकता है आपका। उसके बाद है आपका बेटा सेक्शन फॉर्मूला, ठीक है। तो सेक्शन फॉर्मूले को समझने की कोशिश करना कि सेक्शन फॉर्मूला, सेक्शन फॉर्मूले में आपका क्या आना है बेटा, आप ध्यान से देखिएगा पूरे कंसंट्रेशन के साथ, ओके। तो देखिएगा सेक्शन फॉर्मूले में, सेक्शन फॉर्मूले में सबसे पहले आपको समझ में आनी पड़ेगी बेटा कि ये ना दो तरह से होता है। पहला है आपका इसमें इंटरनली, ठीक है। तो देखिएगा इंटरनली और दूसरा होता है आपका एक्सटर्नली। तो पहले हम सिर्फ इंटरनली वाले को समझ कर याद करते हैं कि इसमें क्या है आपका, है ना बेटा। तो देखिएगा ये कंसंट्रेशन के साथ देखिएगा, ए एक पॉइंट है आपका x one comma y one मान लीजिए, बी एक आपका सेकंड पॉइंट है x two comma y two, okay. और यहाँ पर एक पॉइंट आपने आर ले लिया और उसको आपने एक्स कॉमा वाई से डिनोट किया, जो कि आर क्या है इनके बीच में है कहीं, यानी कि इनके इंटरनल है। और आर ए से जो आपका डिस्टेंस पर है एम वन और ये कितना है आपका एम टू, यानी कि एक तरह से रेशियो हो गया एम वन और एम टू। तो अगर आप चाहते हैं कि आर की वैल्यू फाइंड करनी है यानी कि एक्स और वाई की, तो एक्स इक्वल्स टू आपका आता है बच्चों एम वन तो एक्स टू, और अगर एम टू तो एक्स वन, और अपॉन में आ क्या आपका बेटा M one plus M two. इसी तरह से वाई, वाई का फॉर्मूला देखिएगा एम वन वाई टू और प्लस में एम टू वाई वन और अपॉन में बेटा आपका M one plus M two, ये आपका फॉर्मूला हो जाता है। ये आपका सेक्शन फॉर्मूला कौन सा, इंटरनली। एम अगर वन है तो एक्स क्या है टू, और अगर एम अगर टू है तो एक्स क्या है बेटा आपका वन, ठीक है। इस टाइप से हमें याद करना होता है, आप ध्यान से देखिएगा पूरे कंसंट्रेशन के साथ, है ना। अब आप देखिए बेटा इसमें आगे बी सेकेंड पार्ट इसका एक्सटर्नली। तो एक्सटर्नली वाला फॉर्मूला क्या होता है आप ध्यान से देखिएगा। एक्सटर्नली वाले में क्या है ना बच्चों, तो एक्सटर्नली में देखिएगा, ये देखिए अगर मैं कहूँ कि ये टू पॉइंट्स आपके बेटा, ए यहाँ पर है आपका X one comma Y one, okay, और बी आपका ये सेकंड पॉइंट है वही X two comma Y two, ठीक है, ये एक्स टू है बच्चों। अब ध्यान से देखिएगा इसमें पूरे कंसंट्रेशन के साथ जो मैं आपको बता रहा हूँ, देखिएगा बेटा एक्स टू और वाई टू, ओके। तो यहाँ पर एक पॉइंट आपका आर जो कि कहाँ है, बाहर है इन दोनों के, है ना, एक्सटर्नल है दोनों से। तो यहाँ से इसका रेशियो क्या है, M one is to M two, लेकिन बाहर से, बाहर से तो क्या कहा जाएगा, एक्सटर्नली। तो फॉर्मूला इसके लिए भी नीचे वाला होता है, लेकिन फॉर्मूले में क्या डिफरेंस आ जाता है, x is equals to M अगर वन है तो एक्स क्या आएगा आपका बेटा टू, बट बीच में माइनस, एम अगर टू है तो वाई एक्स क्या आएगा आपका बेटा वन, और नीचे आपका M one minus M two, यानी फॉर्मूला तो वही रहा, देखो जो यहाँ था ना बेटा वही है, लेकिन जहाँ प्लस था वहाँ क्या आ रहा है बेटा आपका, दोनों में माइनस आ रहा है, ठीक है। और इसी तरह से वाई, वाई वाला क्या आ जाएगा बेटा आपका, एम अगर वन है तो वाई टू और माइनस एम अगर टू है तो वाई वन, और नीचे भी क्या आना है बच्चों आपका M one minus M two. अब देखिए नेक्स्ट आता है बच्चों आपका इसमें मिड पॉइंट फॉर्मूला, ठीक है। तो मिड पॉइंट फॉर्मूले में क्या है आपका, मिड पॉइंट फॉर्मूला, तो आप ध्यान देखना बच्चे, मिड पॉइंट वाले में क्या है बेटा आपका, अगर ये ए है आपका X one comma Y one और ये बी है आपका बेटा X two comma Y two, और इनके बिल्कुल मिड में कोई पॉइंट है सपोज that M, जो कि दोनों को इक्वली डिवाइड करता है, और इसके का एक्स कॉमा वाई से डिनोट किया है, तो एक्स इक्वल डायरेक्टली क्या होगा बच्चे आपका X one plus X two by two, और वाई इक्वल्स टू आपका बेटा Y one plus Y two by two, ठीक है। ये होता है हमारा बेटा मिड पॉइंट फॉर्मूला, ठीक है। अब आप देखिएगा एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या होता है बेटा, एरिया ऑफ ट्राइंगल, और ट्राइंगल का नाम दे दिया ए, उसके पॉइंट आपके X one comma Y one, B बेटा आपका X two comma Y two, और बेटा सी आपका X three comma Y three, okay. तो अब ध्यान से देखना बेटा एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या होगा इस कंडीशन में, ठीक है। एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या होता है, हाफ, और ये मोड के अंदर क्या होगा बेटा आपका एक्स वन, देखिए याद करने का तरीका बता रहा हूँ बच्चों, फिर ब्रैकेट के बाहर एक्स टू, और फिर बेटा प्लस में ब्रैकेट के बाहर आपका एक्स थ्री, ठीक है। तो ध्यान से देखना बेटा, एक्स अगर वन है तो वन के बाद आता है टू, तो वाई आएगा टू, और माइनस टू के बाद आएगा थ्री बेटा वाई। देखिए यहाँ टू है ना, तो टू के बाद क्या आएगा वाई अंदर थ्री, और थ्री के बाद क्या आएगा बेटा आपका वन। बच्चा कहते हैं सर फोर क्यों नहीं आया, तो बेटा फोर इसलिए नहीं आया मेरे बच्चे क्योंकि वन के बाद मान लीजिए टू आ रहा है, टू के बाद थ्री, और थ्री से आगे अगर नंबर नहीं है तो आपका क्या होगा साइक्लिक वे में one two three one two three one two three, तो थ्री के बाद क्या आ रहा है वन आ रहा है। अब देखिए एक्स थ्री है ना, तो यहाँ पर क्या आएगा बेटा आपका वाई, क्या आना बेटा आपका थ्री के बाद वन और माइनस वाई टू, वन के बाद टू। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं। और इसके बाद एक छोटी सी बात ये और होती है बेटा आपकी, बस क्या होता है आपका बेटा कि अगर है ना नोट था हमारा if if A B and C okay बेटा आर कोलिनियर, अगर ये पॉइंट्स कैसे हैं बच्चे आपके कोलिनियर है तो क्या होता था बेटा आपका, तो area of triangle, because of तो ट्राइंगल बनेगा ही नहीं जब एक लाइन पर आ जाएंगे, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या होता था इस कंडीशन में बच्चों आपका जीरो होता था। क्या होता था आपका बेटा, एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या होता था बच्चे आपका, जीरो होता था, ठीक है। अब ये तो आपका पूरा का पूरा टेंथ क्लास का हो गया एक तरह से, और छोटा सा यहाँ भी देख लो एक छोटी सी बात आपकी, जैसे कि अगर आपको कोई पॉइंट लेट करना पड़ जाए, पॉइंट ऑन एक्स एक्सिस है ना बच्चे, तो एक्स एक्सिस पर कोई भी पॉइंट होगा तो क्या होगा, उसमें एक्स की तो वैल्यू होगी बट वाई क्या होगा हमेशा जीरो। इसी तरह पॉइंट ऑन वाई एक्सिस, तो वाई एक्सिस पर क्या होता था, एक्स की वैल्यू जीरो यानी जीरो कॉमा वाई होगा जो भी होगा। तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें आपको काफ़ी परेशान करती रहेंगी, ठीक है। अब इसके अदर देन हमने देखना है इलेवेंथ में हमने क्या पढ़ना है, ठीक है, उस पर ध्यान देंगे। देखिए बेटा इलेवेंथ में क्या आपका, सबसे पहले आप समझना, ये आपका बच्चे एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है, ओके। ये देखिए आपका एक्स एक्सिस हो गया और ये क्या हो गया बच्चा आपका वाई एक्सिस हो गया, ठीक है। अब आप देखना बच्चे, सपोजिट कोई लाइन है, एक लाइन जा रही है जो कि एक्स एक्सिस से कितना एंगल सबटेंड कर रही है बेटा, थीटा, और एंगल जो होगा ना हमेशा एंटी क्लॉकवाइज, ये आपका, ठीक है ना, राइट टू लेफ्ट एक तरह से एंटी क्लॉकवाइज किससे, एक्स एक्सिस से, तो कितना एंगल बना रही है बेटा, थीटा। अब आप देखिएगा एंटी क्लॉकवाइज को हम ये भी कह सकते हैं एंटी क्लॉकवाइज कहिए या आप क्या कह सकते हो, आप ध्यान से देखिएगा पॉजिटिव डायरेक्शन, क्या कह सकते हैं हम इसको बच्चे, पॉजिटिव डायरेक्शन ये भी कह सकते हैं आप। तो positive direction of X axis से जब एंगल बनता है तो इस एंगल के लिए आप देखिएगा, अगर आप क्या निकालना चाहते हैं, स्लोप ऑफ लाइन चाहते हैं, आप क्या चाहते हैं, स्लोप ऑफ लाइन, आप इस लाइन का स्लोप चाहते हैं तो एम से डिनोट करते हैं, लेकिन क्या होगा टेंजेंट, यानी कि क्या बेटा आपका टेन थीटा, यही वाला थीटा जो आपको ऊपर दे रखा है, ठीक है बच्चों, ये आपको लर्न होना चाहिए, ठीक है, सबसे पहली बात। दूसरा इसका फॉर्मूला होता है, अगर आपको ये टू पॉइंट्स दे रखे हैं, ठीक है, इसको समझने की कोशिश करना, ठीक है, मैं समझा रहा हूँ, लेकिन ये जो एक छोटा सा डेरिवेशन सा है, इसको ऐसा नहीं कि आपको आना चाहिए हर हालत में, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है बच्चों, मैं सिर्फ आपको समझा रहा हूँ, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। ये आपका बेटा क्या है, एक्स एक्सिस है, और ये आपका क्या है बच्चों, ये आपका वाई एक्सिस है, ओके, ये आपका ओरिजिन हो गया। अब सपोज एक लाइन है आपकी ए बी, ये ए है बेटा आपका, इसके पॉइंट्स आपका एक्स वन वाई वन है, ठीक है, एक्स वन और वाई वन है, और ये बी बेटा आपका ये क्या है, एक्स टू और वाई टू है, ठीक है। तो अब आप देखिएगा ध्यान से मेरे बच्चों, अगर मैं इसको यहाँ पर नीचे की तरफ मिला देता हूँ, ठीक है, आप ध्यान से देखना, अगर मैं इसको ऐसे मिलाता हूँ और इसको भी ऐसे मिलाता हूँ, ठीक है, और इसके एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ, तो आप देखिएगा एक्स एक्सिस से कितना एंगल सबटेंड हो रहा है। आप अगर देखें ना ध्यान से तो एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से कितना एंगल सबटेंड होगा, तो एंगल ये सबटेंड हो रहा है बेटा थीटा। यहाँ पर आप सी मान लीजिए, यहाँ पर आप डी मान लीजिए और यहाँ पर आप ई मान लीजिए। अब आप देखिएगा यहाँ से यहाँ तक क्या है बेटा आपका ये एक्स वन, ये इतना सा, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक कितना है बेटा आपका ये एक्स टू डिस्टेंस है, क्योंकि है ना एक्स वन ये जब भी तो रहा होगा जब भी डिस्टेंस सही होगी, और ये एक्स टू जब भी तो रहा होगा जब ये पूरी यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस सही होगी, है ना। इसी तरह से मेरे बच्चे, अब मैं अगर आगे बात करूँ आपसे तो वाई वाले की देखिएगा, तो वाई आपका यहाँ क्या है, ये आपका वाई वन होगी हाइट, और ये वाली क्या होगी बेटा पूरी की पूरी हाइट आपकी वाई टू होगी, ओके। तो अगर मैं चाहूँ कि ये वाले को वाई वन लिखना तो मैं लिख सकता हूँ वाई वन, है ना, और ये बीच वाले को तो ये आएगा बेटा Y two minus Y one, okay. इसी तरह देखिए अगर मैं इस बीच वाले को चाहूँ तो क्या लिख सकता हूँ, X two minus X one. अब देखिए अगर मैं यहाँ से एम इक्वल टेन थीटा निकालना चाहता हूँ, एम इक्वल टेन थीटा, और टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो परपेंडिकुलर ट्रायंगल के अकॉर्डिंग देखिए क्या होगा, बी सी और अपॉन में बेस, बेस कितना होगा बेटा आपका ए सी। तो देखिएगा पूरे कंसंट्रेशन से बी सी, बी सी की वैल्यू आपको दिखाई दे रही है बेटा Y two minus Y one, और देखिए ए सी, ए सी ये है ना, और ये भी तो यही है सेम चीज ई डी, तो ये वैल्यू रख दीजिए यानी X two minus X one. तो यहाँ से ना बेटा आपको एक सेकंड फॉर्मूला मिल जाता है किसका, स्लोप ऑफ लाइन का। तो स्लोप ऑफ अ लाइन दो कंडीशन में आपका आता है आपका, आप देखिएगा अगर आपको एंगल का पता है कि एक्स एक्सिस से कितना बन रहा है तो आप फॉर्मूला क्या लगाएँगे बेटा, M is equals to tan theta. और अगर आपको टू पॉइंट्स पता है जो कि इस लाइन पर लाई करते हैं तो फिर आप क्या लगाएँगे बेटा, Y two minus Y one upon X two minus X one. तो देखिए स्लोप ऑफ लाइन को हम एम से डिनोट करते हैं और इसके दो फॉर्मूले हो गए, एक आपका बेटा M equals to tan theta और दूसरा आपका Y two minus Y one upon में X two minus X one. अभी हमने इलेवंथ के अकॉर्डिंग इलेवंथ का जो फॉर्मूला पढ़ा है सिर्फ ये पढ़ा है, ठीक है। अब इसके बाद कुछ नोट लिखा हुआ है, इसको थोड़ा सा याद करना है आपने बच्चे। क्या है आपका पहला, if two lines, if two lines है ना बच्चों, if two lines parallel to each other, ठीक है, पैरेलल टू ईच अदर, अगर ये एक दूसरे के क्या है बेटा पैरेलल है, तो उस कंडीशन में दोनों के स्लोप्स क्या होंगे बेटा आपके इक्वल होंगे। इनका भी छोटे छोटे डेरिवेशन होते हैं पर उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा, कोई फायदा नहीं है, आप सीधा लर्न कर लीजिएगा। और if two lines, अगर मैं कहूँ बेटा आपसे if two lines perpendicular to each other, अगर ये एक दूसरे के क्या होती है परपेंडिकुलर होती है, तो मेरे बच्चों आप ध्यान से देखिएगा परपेंडिकुलर वाली कंडीशन में क्या होगा, इनके जो स्लोप्स का प्रोडक्ट होगा ना तो वो क्या होगा माइनस वन। तो पैरेलल वाले में क्या होते हैं स्लोप्स आपके इक्वल होते हैं, और परपेंडिकुलर वाले में क्या होता है बेटा स्लोप्स का प्रोडक्ट आपका माइनस का वन होता है। स्लोप्स का प्रोडक्ट क्या होता है मेरे बच्चों, माइनस का वन होता है। अब आप इसके अदर देन एक और चीज देखिएगा लास्ट जो कि आपकी 10.1 के अकॉर्डिंग है, 10.1 हमारी हो जाएगी इन्हीं फॉर्मूला से जो आपको दिखाई दे रहे हैं, या टेंथ वाले और नाइन्थ वाले जो होते हैं आपके, जो मैंने आपको पीछे पढ़ाए हैं वो वाले।
तो आप देखिएगा इसमें लास्ट कंडीशन क्या है कि अगर टू लाइन्स है बेटा आपकी, टू लाइन्स है ना, ये ध्यान दीजिएगा। अब उनके बिटवीन एंगल आपका ये है थीटा। देखिए थीटा ऊपर भी था लेकिन इस थीटा का अलग था। ये थीटा क्या था, लाइन का लाइन बना रही थी किसके साथ, एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन। जबकि ये थीटा क्या है, ये वह एक्यूट एंगल है जो कि दो लाइन के बिटवीन बन रहा है। मान लीजिए इसका स्लोप कितना है एम वन और इसका स्लोप कितना है बच्चों एम टू। देखिए एंगल तो ये भी बन रहा है लेकिन ये ऑब्ट्यूज होता है, इसको इग्नोर करते हैं, एक्यूट वाला लेते हैं, ठीक है, थीटा। तो इसका फॉर्मूला बच्चे यहाँ से बनता है tan theta equals to mod के अंदर M two minus M one upon में one plus M one M two, ठीक है। अब ये टेन पॉइंट के जो फॉर्मूलाज है आपके इलेवंथ क्लास के, ये आपके लिखे हुए हैं सारे, आप इनको अच्छे से लर्न कीजिए और उसके बाद हम टेन पॉइंट वन स्टार्ट करते हैं फटाफट, एकदम ध्यान से देखिएगा। देखिए स्टूडेंट एग्जाम्पल नंबर वन है आपका, find the slope of the lines, है ना, स्लोप निकालना है। ए वाले में क्या दे रखा है आपको, passing through the two points, है ना। तो आप देखिएगा ये टू पॉइंट्स आपके एक्स वन वाई वन और ये क्या है बेटा आपका एक्स टू और वाई टू। और स्लोप फाइंड करना है तो स्लोप क्या था आपका m is equals to y two minus y one और बच्चे आपका नीचे था x two minus x one. तो आप देखिएगा वाई टू, वाई टू कितना आपका फोर और माइनस का वाई वन, ये देखिए वाई वन में ऑलरेडी माइनस है और फॉर्मूले में भी माइनस है तो माइनस माइनस प्लस, और नीचे देखिए माइनस का वन यानी एक्स टू है ना बच्चे, और एक्स वन कितना माइनस का थ्री, तो ऊपर कितना है बेटा आपका सिक्स और नीचे कितना है आपका माइनस का फोर। तो डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा बेटा आपका ये माइनस थ्री बाई टू। ये फर्स्ट का आंसर हो गया और जैसा फर्स्ट है वैसे ही आप सेकंड और थर्ड आप खुद करेंगे, टू पॉइंट्स दे रखे हैं। अब आप देखिएगा डी, डी वाला आपका making inclination of sixty degree with the positive direction of x axis, है ना, positive direction of x axis से कितना आपका इंक्लाइन कर रहा है बेटा वो आपका कितना सिक्सटी डिग्री, यानी कि थीटा दे रखा है। क्या दे रखा है बच्चे आपको, थीटा, थीटा दे रखा है आपको उसने सिक्सटी डिग्री और कह रहा है स्लोप बताइए, तो एम इक्वल्स टू क्या है आपका टेन थीटा। तो बस टेन सिक्सटी डिग्री आप इसमें पुट कर देंगे और टेन सिक्सटी कितना है बेटा आपका रूट थ्री, ठीक है, बस हो गया आंसर हमारा। अब देखिए student example number two, if the angle between two lines, है ना, कितना आपका टू लाइंस के बिटवीन एंगल आपको दे रखा है बच्चे उसने pi by four, okay, pi by four दिया है और उसके बाद क्या कहा है स्लोप ऑफ वन लाइन, और एक लाइन का स्लोप उसने दे रखा है बेटा M one is equal to one by two और स्लोप ऑफ अदर लाइन यानी कि एम टू पूछ रहा है, तो एम टू का आप एम पुट कर लेंगे अभी और देखेंगे इनमें फॉर्मूला क्या था। तो इनमें फॉर्मूला था बच्चे आपका tan theta equals to M two minus M one और अपॉन में था आपका one plus M one into M two, okay. तो अब आप देखिएगा टेन पाई बाई फोर आपने पुट किया थीटा के प्लेस पर और एम टू की जगह एम और एम वन के प्लेस पर बेटा आपका वन बाई टू, और नीचे भी आपका one plus one by two into में एम आपने लिख लिया, ठीक है। अब ये टेन पाई बाई फोर की वैल्यू क्या होती है आपकी बेटा, वन होती है, ठीक है। अब आप यहाँ एलसीएम लेंगे अगर, तो एलसीएम में क्या आ रहा है बेटा आपका two m minus one upon में टू, ओके, इस टू की इधर मल्टीप्लाई वन की इधर, वही आपका नीचे यहाँ पर बेटा, यहाँ पर भी एलसीएम आपका क्या आ रहा है इसका टू ही आ रहा है, तो क्या आएगा आपका बेटा यहाँ पर two plus one into m यानी कि एम आपका आ गया। ये टू से टू कैंसिल। अब इसके बाद इंपॉर्टेंट चीज ये है बेटा कि जब मोड का साइन हटता है ना तो सामने वाली चीज किसमें जाती है, प्लस माइनस में, तो ये प्लस माइनस का वन हो जाएगा और यहाँ क्या बचा आपका सिर्फ टू एम माइनस वन और यहाँ पर बेटा आपका टू प्लस एम। तो बड़े कंसंट्रेशन के साथ देखना बेटा कैसे होगा अब आपका। अब हम क्या करने वाले हैं इसमें, एक बार ही क्या करेंगे, टेकिंग पॉजिटिव साइन, ओके, ये आप पॉजिटिव साइन लेंगे और इधर आप क्या करेंगे, नेगेटिव साइन लेंगे, ठीक है। तो देखिए जब आप प्लस का वन ले रहे हैं और सामने क्या है आपका बेटा two m minus one upon में टू प्लस एम, तो देखिएगा आप क्या करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, तो क्या आ रहा है आपका two m minus one equals to में बेटा टू प्लस एम। अब देखिए टू एम का टू एम और लेफ्ट में एम आकर क्या हो गया माइनस, और ये टू और ये वन उधर जाकर माइनस का उधर जाकर प्लस हो गया, तो टू एम में से वन एम गया तो एम इक्वल्स टू थ्री, ये आपका आंसर आ गया। और नेगेटिव वाले से भी एक और आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखिएगा बेटा टू प्लस एम, यहाँ पर भी आपने क्रॉस कर लिया तो क्या हुआ आपका two m minus one equals to में माइनस टू माइनस का एम, क्योंकि टू की माइनस वन से हुई तो माइनस टू और एम की माइनस वन से हुई तो माइनस एम। अब ये इस बारी माइनस एम इधर आकर क्या हो जाएगा बेटा प्लस एम, और ये माइनस टू और ये वन उधर जाकर प्लस। तो आप देखिएगा पूरे कंसंट्रेशन से कितना आ रहा है आपका बेटा थ्री एम, और ये आपका टू में से वन गया माइनस का वन बचा, तो एम की वैल्यू माइनस का वन बाई थ्री आ रही है, ठीक है। ये आपका कंप्लीट आंसर हो गया कि एम टू जो है यानी कि सेकंड लाइन का जो स्लोप है वो आपका थ्री भी हो सकता है, माइनस वन बाई थ्री भी हो सकता है। अब देखिएगा स्टूडेंट इसमें आपको क्या दे रखा है इस क्वेश्चन में ना, सही से पढ़ना, लिखा है लाइन थ्रू दी पॉइंट्स है ना, ये आपको पॉइंट्स दे रखे हैं, ठीक है, is perpendicular to the line through the points, okay. कहने का मतलब ये टू पॉइंट्स रख दिए, टू पॉइंट्स रख दिए, और जो ऊपर वाले टू पॉइंट से लाइन जा रही है, देखिए यहाँ मान लीजिए आप इसमें जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ देखिएगा, मान लीजिए ऊपर वाले टू पॉइंट्स को मैंने ए और बी मान लिया बच्चे, ए और बी लेट कर दिया है, फोर कॉमा एट ये बी हो गया, और जो नीचे वाले पॉइंट्स है ना उनको मैंने क्या मान लिया सी और डी, जैसे सी आपका एट कॉमा ट्वेल्व हो गया बच्चे और डी आपका क्या हो गया है x comma twenty four, okay, ये ट्वेंटी फोर।
अभी एक दूसरे की क्या है, परपेंडिकुलर है दोनों, ठीक है। ये ए और बी से पास होने वाली लाइन ए बी हो गई और सी और डी से पास होने वाली लाइन आपकी सी डी हो गई। और ये एक दूसरे के क्या है बच्चों, परपेंडिकुलर है, जो कि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बोला गया है। तो उसने कहा है कि एक्स की वैल्यू बताइए, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई बड़ा इशू नहीं है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, बेहद ईजीएस्ट वे में हम क्या करेंगे, देखिएगा स्लोप ऑफ क्या करेंगे बेटा, स्लोप ऑफ क्या आपका सी डी और इनटू में आपका स्लोप ऑफ, स्लोप ऑफ क्या बेटा आपका ए बी इक्वल्स टू में आएगा माइनस वन। जब टू लाइंस आपकी परपेंडिकुलर होती है एक दूसरे के, तो क्या होता है बेटा, उनके स्लोप्स का प्रोडक्ट जो होता है वो क्या आता है, माइनस वन आता है। तो आप देखिएगा अब इसमें सी डी का स्लोप आप फाइंड कर रहे हैं, तो वही y two minus y one. तो यहाँ देखिए ये क्या है आपका एक्स टू वाई टू एक तरह से, और ये क्या है बेटा आपका, ये आपका एक्स वन और वाई वन। इसी तरह से इसमें बेटा एक्स वन वाई वन ये है और एक्स टू वाई टू आपका ये है। तो हम क्या लगा रहे हैं दोनों में y two minus y one. तो पहले सी डी है ना, तो सी डी वाले में लगा रहे हैं, देखिएगा सी डी का वाई टू कितना है बेटा ट्वेंटी फोर और सी डी का वाई वन कितना है बेटा आपका ट्वेल्व। इसी तरह से सी डी का एक्स टू कितना है बेटा आपका एक्स और एक्स वन कितना है बेटा आपका एट। ओके, और देखिए ए बी, ए बी वाले में देखिएगा वाई टू कितना है बेटा आपका एट और एट माइनस क्या आपका सिक्स बेटा, जबकि four minus minus plus two हो जाएगा इक्वल्स टू में माइनस वन। तो देखिएगा बेटा ट्वेंटी फोर में से ट्वेल्व को माइनस किया तो ये आपका ट्वेल्व बचा, नीचे आपका बेटा एक्स माइनस एट और ये एट में से सिक्स को माइनस किया तो कितना है टू, नीचे आपका बेटा सिक्स इक्वल्स टू में माइनस वन। सिक्स से इसको कट किया बेटा तो टू, तो ये ऊपर आया आपका बेटा फोर और नीचे आया बेटा आपका x minus one equals to में आपका एक्स माइनस एट और इक्वल्स टू में माइनस वन। अगर आप यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्या आएगा बेटा आपका, आप देखिएगा ये माइनस का एक्स आ रहा है प्लस का एट आ रहा है और इधर क्या आएगा बेटा आपका ये फोर। अब ये एक्स लेफ्ट में आकर क्या हो जाएगा प्लस और आपका एट और ये उधर जाकर फोर, तो एक्स इक्वल्स टू बेटा आपका फोर आ रहा है आसानी से, आप देखिए। देखिएगा बच्चों example number four, example number four में हमें क्या दे रखा है, पी क्यू आर ये जो है एक ही लाइन पर लाई करते हैं। तो आप देखिएगा, आप समझने की कोशिश कीजिएगा। सपोज it मैंने एक लाइन बना ली, ये रही आपकी एक लाइन, ये आपका मान लीजिए पी है, एच कॉमा के, ओके बच्चे, और ये आपका बच्चे कहीं क्यू है, मान लीजिए क्या है x one comma y one, और ये आपका आर है, ये क्या आपका बेटा x two comma y two, okay. तो अब देखिए जो डायरेक्शन पी क्यू की है ना वही डायरेक्शन किसकी होगी, क्यू आर की होगी, क्योंकि सेम लाइन है ना एक तरह से, ठीक है। तो डायरेक्शन का सेम होना मतलब स्लोप का सेम होना। तो हम यहाँ पर क्या अप्लाई करने वाले हैं बेटा आपका, हम लिखेंगे यहाँ पर slope of P Q, okay, और इक्वल्स टू में आप क्या करेंगे इसमें स्लोप ऑफ क्यू आर तो आप देखिए पी क्यू के अकॉर्डिंग ये आपका बेटा एक्स वन वाई वन है और ये आपका क्या है एक्स टू और वाई टू है। जबकि अगर मैं कहूँ आपसे बेटा क्यू आर के अकॉर्डिंग तो ये आपका एक्स वन वाई वन है और ये आपका क्या है बेटा एक्स टू वाई टू है। तो आप ध्यान से देखिएगा जो मैं आपको बता रहा हूँ, पहले पी क्यू वाला स्लोप निकाल लें तो पी क्यू का स्लोप कितना है बेटा आपका, आप देखेंगे तो तो यहाँ है वाई वन माइनस के और अपॉन में आएगा बेटा आपका एक्स वन माइनस का एच और इक्वल्स टू में अगर मैं बात करूँ आपसे तो आप देखिए क्यू और आर को तो क्या आएगा आपका बेटा Y two minus Y one और अपॉन में बेटा आपका X two minus X one. But हमने देखा यहाँ के माइनस आ रहा है, यहाँ पर एच माइनस आ रहा है, यानी के और एच को पहले लाना है तो माइनस कॉमन ले लीजिए, तो ये आपका के माइनस वाई वन हो गया और नीचे से माइनस कॉमन लिया तो बेटा एच माइनस एक्स वन हो गया, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, Y two minus Y one ये एज it is रहा आपका बेटा, ठीक है, इसमें कोई चेंज नहीं किया। अब हमने क्रॉस मल्टीप्लाई कर ली तो ये H H minus X one के साथ में आपका क्या आएगा बेटा Y two minus Y one, तो आपका Y two minus Y one इधर आ गया लेफ्ट में, और राइट में बेटा के माइनस वाई वन के साथ में, के माइनस वाई वन के साथ में क्या गया बेटा आपका X two minus X one आ गया। बस यही प्रूफ करना था आपको। देखिए स्टूडेंट लिखा है आपका इन फिगर, फिगर आपको दे रखी है नीचे आपकी, ठीक है। Distance graph of a linear motion is given, two positions of time and distance are, two positions आपकी ये हैं जब recorded as when t equals to zero, जब टी जीरो है तो डी कितना है टू है, और आपकी जो सेकंड कंडीशन है ना बच्चे, तो आपकी जो सेकंड कंडीशन दिखाई है तो टी जब थ्री है तो आपका डी कितना है एट है। Using the concept of slope find, देखिएगा लॉ ऑफ मोशन क्या कहा है, how distance depends upon time, के डिस्टेंस जो है वो टाइम पर कैसे डिपेंड करती है। तो आप देखिएगा कंसंट्रेशन से इजी है, कोई मुश्किल नहीं है, है ना। यहाँ पर मैंने इसको लेट कर लिया, ये बेटा P, ये आपका Q और ये आपका R। अभी जस्ट ऊपर मैंने आपका लगाया था ना, अप्लाई किया था ना, तो वही चीज लगानी है आपने। तो आप इसमें क्या करने वाले हैं बेटा, तो आप देखिएगा इसमें स्लोप ऑफ पी क्यू और इक्वल्स टू में आप क्या लिख सकते हैं बेटा, इसमें स्लोप ऑफ क्या लिखेंगे बेटा आप इसमें क्यू आर। तो देखिए पूरे कंसंट्रेशन से पी क्यू का जो स्लोप है वो क्या होगा बेटा आपका एट माइनस क्या होगा बेटा आपका टू और अपॉन में क्या होगा बेटा आपका थ्री माइनस जीरो। और देखिए ध्यान से क्यू आर, क्यू आर का क्या होगा बेटा डी माइनस एट और नीचे क्या होगा बेटा टी माइनस थ्री। ओके, तो देखिए एट माइनस टू कितना हो गया आपका सिक्स और नीचे आपका थ्री और ये बेटा आपका D minus eight as it is और ये टी माइनस थ्री। अब ये थ्री से इसको कट किया टू, नीचे वन, क्रॉस मल्टीप्लाई कर ली बेटा आपने, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके आपका d minus eight equals to आ रहा है टू टी और माइनस टू थ्री ज़ा सिक्स, बट आपसे तो सिर्फ डी पूछा है ना, तो टू टी और ये माइनस सिक्स और ये एट उधर जाकर प्लस हो गया बेटा आपका, तो डी इक्वल्स टू आपका टू टी और ये एट में से सिक्स को माइनस किया तो प्लस का कितना आ रहा है टू, और आप चाहें तो यहाँ से बेटा टू कॉमन ले लीजिए तो आपका टी प्लस वन। और यही पूछा था कि जो डिस्टेंस है वो बेटा आपकी टाइम पर कैसे डिपेंड करेगी, तो ऐसे करेगी। स्टूडेंट देखिएगा हम क्या स्टार्ट कर रहे हैं बेटा टेन पॉइंट वन है ना, draw a quadrilateral in the Cartesian plane. Cartesian plane में इसको ड्रॉ करना है जिसके वर्टिसेस आपके ये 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 है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखिएगा बच्चों मैं इसको पूरा पूरा तो नहीं कराऊँगा लेकिन हाँ आपको समझा जरूर दूँगा, ठीक है। देखिएगा आप इसमें बेटा ये आपका वाई एक्सिस हो गया, ये आपका एक्स एक्सिस हो गया ऐसा, ठीक है। तो अब देखिएगा पूरे कंसंट्रेशन के साथ इसमें कि क्या है आपका, जैसे कि minus four five seven seven तक भी है, ठीक है। तो आपको लेना पड़ेगा बेटा ये suppose that one two three four five six seven, okay. यहाँ पर भी आप देखिए one two three four five six और सेवन, नीचे भी आप देखिएगा वन टू, हालाँकि कम में भी काम हो जाएगा लेकिन आपने देख लिया ज़्यादा से ज़्यादा कितना है तो उतना आप लेते गए, ठीक है। अब यहाँ पर भी आपको पता है minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven, ये लगभग में मैंने ले लिया कि भाई ये आपका एक्स एक्सिस है बच्चों, ये आपका बच्चों क्या है वाई एक्सिस है, ठीक है। अब देखिएगा और ये ओरिजिन है, ठीक है। अब आप देखिए पूरे कंसंट्रेशन के साथ, ठीक है। यहाँ पर क्या है आपका माइनस फोर कोमा फाइव, तो माइनस फोर कोमा फाइव का मतलब बेटा आपका one two three four minus four हो गया और फाइव आपका ये ऊपर हो गया, ठीक है। तो लगभग में आपका ये आ गया है बेटा, ठीक है। सेकंड पॉइंट है जीरो कोमा सेवन, वो ये रहा आपका बेटा। तो ए पॉइंट आपका यानी कि माइनस फोर कोमा फाइव ये रहा, और ये कौन सा पॉइंट हो गया बेटा आपका एक तरह से बी हो गया है, ठीक है। बी पॉइंट आपका जीरो कोमा सेवन, ओके। अब देखिएगा फाइव कोमा माइनस फाइव, तो फाइव का one two three four five, five comma minus five, minus five मतलब माइनस फाइव आपका नीचे आ गया, ये रहा। तो ये आपका सी पॉइंट हो गया five comma minus five, okay. और लास्ट है आपका बेटा माइनस फोर कोमा टू, तो माइनस फोर कोमा टू आपका one two three four minus का फोर हो गया और माइनस के टू आपका ये नीचे आ गया। तो देखिए पॉइंट्स भी काफ़ी अजीब दिए हैं, बट उसने कार्टेशियन प्लेन में ड्रॉ करने को कहा है तो इसको कार्टेशियन प्लेन में ही ड्रॉ करना पड़ेगा हमने, ठीक है। तो अब देखिएगा अब आप इसको मिला रहे हैं तो ये पॉइंट्स आपके हो गए हैं, ठीक है। तो आपको ये एक क्वाड्रिलेटरल मिल गया है, ठीक है। फोर वर्टेक्स है इसके, तो एक क्वाड्रिलेटरल आपको मिल चुका है। तो आपने ड्रॉ तो कर दिया, ये तो कोई बड़ी बात नहीं थी, ठीक है। अब आप देखेंगे इसमें आगे क्या करना है आपने, तो आगे देखिएगा उसने कहा इसका एरिया भी फाइंड कीजिए, तो एरिया में खेल गया आपका। तो हीरो ये आपने देखिएगा टेंथ में भी आप करते थे, हालाँकि आपका वाला तो डिलीटेड था जो आप पढ़ रहे हो, लेकिन कोई नहीं, आप देखिएगा ये अगर आप यहाँ से यहाँ मिला देंगे बच्चों तो आप ध्यान से देखिएगा कि ए बी डी तो देखिएगा ए ए के पॉइंट्स क्या है? Minus four comma five B B के पॉइंट्स क्या बेटा आपके? ज़ीरो कॉमा सेवन और मेरे बच्चे डी डी के पॉइंट्स क्या आपके? माइनस के फोर कॉमा माइनस टू तो ये आपका क्या एक्स वन वाई वन है, ये आपका एक्स टू और वाई टू है, ये आपका बेटा एक्स थ्री और वाई थ्री है। तो एरिया निकालेंगे आप इसका, कैसे एरिया निकालेंगे बेटा? एरिया ऑफ़ ट्राइंगल कौन सा बेटा आपका? ए बी डी अभी फॉर्मूला याद कराया था मैंने आपको बेटा हाफ़ बाहर और ये एक्स वन और क्या था बेटा आपका एक्स टू और बेटा तीसरे ब्रैकेट के बाहर आपका एक्स थ्री मेरे बच्चों, है ना? तो अंदर था बेटा आपका Y two minus Y three two के बाद क्या आएगा Y three minus Y one और बेटा आपका इसके बाद क्या आएगा Y one minus Y two. तो इससे आप पूरा एरिया फाइंड करेंगे ये, ठीक है? उसके बाद कौन सा एरिया फाइंड करना है आपने बेटा? उसके बाद आपने एरिया फाइंड करना है कौन सा आपका? सी बी डी या बी सी डी तो बी का बी का क्या है बेटा आपका? ज़ीरो कॉमा सेवन है और सी सी क्या है बेटा आपका? फाइव कॉमा माइनस फाइव है और आपका बेटा डी डी क्या है आपका? Minus four comma minus two है। तो आप क्या करेंगे बेटा? इसको आप एक्स वन वाई वन मानेंगे, इसको आप बेटा एक्स टू और वाई टू मानेंगे और इसको बेटा आप एक्स थ्री और वाई थ्री मानेंगे और एरिया निकालेंगे आप कौन सा बेटा? ट्राइंगल बी सी डी का। किस फॉर्मूले से? इसी से जो आपका ऊपर लिखा हुआ है, यही वाला, ठीक है बच्चों? यही फॉर्मूला आपका जो ऊपर लिखा हुआ है, उसी से आप फाइंड कर लेंगे। और जब दोनों का एरिया फाइंड हो चुका होगा, उसके बाद आप लास्टली क्या करेंगे बेटा? Area of quadrilateral A B C D, okay? तो आप क्या करेंगे? एरिया ऑफ़ ट्राइंगल, ट्राइंगल कौन सा निकाला है आपने फर्स्टली? तो देखिएगा ए बी डी और उसके बाद प्लस कर देंगे एरिया कौन सा बेटा आपका? बी सी डी। जब आप इन दोनों का एरिया प्लस कर दोगे तो आपका फाइनली आंसर आ जाएगा। देखिएगा बच्चों, क्वेश्चन है आपका the base of an equilateral triangle with side two A lies along the Y axis, है ना? एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसका बेस या जिसकी साइड कितनी है टू ए और बेस किसके अलोंग है? वाई एक्सिस के अलोंग है। Such that the mid point of the base at the origin, और जो बेस का मिड पॉइंट है वो कहाँ है बेटा आपका? ओरिजिन पर है। और फाइंड करने को क्या कहते हैं? वर्टिसेस ऑफ़ ट्रायंगल। तो देखिएगा बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से समझेंगे तो समझ में आएगा, है ना बच्चे? तो देखिए आप इसमें यहाँ पर ये आपने बेटा ट्रायंगल के लिए पहले आप क्या बना रहे हैं? कार्टेशियन प्लेन बना रहे हैं, ठीक है। तो कार्टेशियन प्लेन आपने बना लिया। अब जब कार्टेशियन प्लेन बना लिया आपने तो आपने कहा भाई ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये हमारा वाई एक्सिस है, ओके। अब उसके बाद एक ट्रायंगल चाहिए, एक ट्रायंगल कैसा चाहिए बेटा आपका, जो कि कहाँ हो, वाई एक्सिस पर लाई करो, लेकिन वाई एक्सिस पर बेस उसका इस टाइप से हो बच्चों कि क्या हो रहा हो उसका मिड पॉइंट ओरिजिन हो। तो ओके, हमने ये बेस मान लिया बेटा, मिड पॉइंट क्या है इसका, ओरिजिन है, ठीक है, यानी कि मिड पॉइंट इसका क्या है, ओरिजिन है। ये इसका बेस हो गया ट्रायंगल का ए बी, और ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो इक्विलेटरल है तो आप इसको इधर बनाइए और इधर बनाइए, और ज़रूरी नहीं कि इधर ही बने भाई, ये भी तो हो सकता है ना कि शायद ये लेफ्ट में आ रहा हो, है ना, ऐसे भी तो आ सकता है। तो हमने कहा हाँ यार पॉसिबिलिटी तो ये भी है, तो हमने इधर सी का नाम दे दिया, इधर हमने डी का, कि चलो देख लेंगे तो हम बता ही देंगे, ठीक है। अब इसकी साइड कितनी थी बच्चों, पूरी की पूरी टू ए थी, ओके। तो ये अब कितनी बची आपकी ए, because half है ये, और ये भी कितनी होगी टू ए, क्योंकि उसने इक्विलेटरल ट्रायंगल बोला है ना, तो हर एक साइड कितनी कितनी होगी आपकी बेटा, टू ए होगी। अब इसके वर्टिसेस के पॉइंट्स बताने, देखिए ए के पॉइंट्स तो आप डायरेक्ट बता सकते हैं, इनके पॉइंट्स क्या होंगे, ऊपर को ए है ना तो जीरो कॉमा ए। इसी तरह देखिए बी के पॉइंट्स भी पता चल जाएंगे, जीरो कॉमा नीचे की तरफ क्या है, माइनस ए। बट यार सी, सी के पॉइंट निकालने के लिए आपको पहले ओ सी फाइंड करना पड़ेगा, और ये 90 डिग्री वाला ट्राइंगल बन रहा है आपका ए ओ सी। तो आप देखिएगा आपने क्या लिखा, in triangle, in triangle O A C, O A C दिखाई दे रहा है आपको, देखिएगा ध्यान से, है ना। तो बच्चे ओ सी जो है ना बेस है, तो बेस क्या होगा आपका, हाइपोटेनिस, यानी कि ए सी का स्क्वायर और माइनस आपका बेटा ए ओ यानी परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो आपने यहाँ पर लगा दिया अपना टू ए का स्क्वायर और ये माइनस ए का स्क्वायर, तो ये आया बेटा आपका four A square minus A square. Finally ये आपका आया बेटा रूट थ्री के अंदर ए स्क्वायर, रूट थ्री अंदर ही रह गया लेकिन ए स्क्वायर का ए बाहर आ गया, यानी कि ये लेंथ कितनी हो गई बेटा, रूट थ्री ए हो गई। और अगर ये है तो ये भी इतनी होगी रूट थ्री ए। बट आप देखिएगा दोनों में फर्क है, सी वाला जो है राइट साइड में तो ये हो गया root three A comma zero, जबकि डी वाला लेफ्ट में तो माइनस के root three A comma zero. अब उसने तो आपसे वर्टिसेस पूछे हैं ना, तो बेटा देखिएगा वर्टिसेस आपके क्या होंगे, तीनों वर्टिसेस हम लिख देते हैं कि भाई वर्टिसेस होंगे ए यानी जीरो कॉमा ए, और आपका बेटा अगर मैं बात करूं बी तो बी क्या होगा जीरो कॉमा माइनस ए, जबकि आपका सी, सी क्या होगा root three A comma zero. लेकिन ऐसा भी हो सकता है भाई कि ए यानी जीरो कॉमा ए और बी आपका वही हो जीरो कॉमा माइनस ए, लेकिन साथ में क्या आपका सी के प्लेस पर क्या हो आपका डी, यानी लेफ्ट वाला भी तो हो सकता है, तो minus three A comma zero. तो कुछ भी पॉसिबिलिटी हो सकती है, दोनों तरह से आप आंसर देख लीजिए इसकी। देखिए स्टूडेंट इसमें कहा क्या है उसने, फाइंड the distance, है ना, डिस्टेंस फाइंड करा रहा है बिटवीन पी एंड क्यू। हालांकि तो मैंने आपको फॉर्मूला लिखवाया था डायरेक्टली, है ना, डायरेक्ट सबसे पहले यहीं से शुरू किया था मैंने एक तरह से। तो पी क्यू का फॉर्मूला क्या होगा भाई आपका, X two minus X one का होल स्क्वायर और Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ओके, ये इसका आंसर हो गया। लेकिन अब उसने क्या फंसाने की कोशिश कर रहा है वो आपको आप ध्यान से देखिएगा। वह कह रहा है कब अगर P Q is parallel to the Y axis, अगर पी क्यू वाई एक्सिस के पैरेलल हो। सेकंड क्वेश्चन में कहा है आपसे P Q is parallel to X axis.
तो भाई इस चीज़ के लिए ना आपको थोड़ा सा डायग्राम के अकॉर्डिंग समझना पड़ेगा, ठीक है। तो आप देखिएगा कैसे, आप यहाँ देख लीजिए बच्चे कि अगर ये वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है आपका, ठीक है, ये मान लीजिए। अब अगर मैं कहूँ आपसे बेटा कोई मैंने लाइन ले ली, सपोज that यहाँ पर क्या है आपका एक्स इक्वल टू है, ठीक है, तो ये पॉइंट क्या होगा आपका, ये होगा टू कॉमा ज़ीरो, या मान लीजिए ऊपर तो ऊपर होगा टू कॉमा टू, नीचे होगा टू कॉमा माइनस टू। तो इसमें देखिए बच्चों ये वाली जो वैल्यू है ना, ये वैल्यू आप ध्यान से देखना, जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ठीक है, उसको ध्यान से देखना कि ये जो है ना बेटा, ये वाली वैल्यू आपकी क्या है, सेम है, ठीक है, यानी कि एक्स वन समझ रहे हो, एक्स टू एक्स थ्री, हर जगह क्या होगा, सब सेम होगा। एक्स कब, जब ये पैरेलल होगी, किसके पैरेलल होगी बेटा, वाई एक्सिस के, तो वाई एक्सिस के पैरेलल होगी तो किसकी वैल्यू सेम होगी, X one X two X three की सबकी सेम होगी। यानी कि क्या हुआ, इसका मीनिंग ये हुआ मेरे बच्चे कि फर्स्ट के अकॉर्डिंग आपका X one X two X three ये सब क्या होंगे आपके, इक्वल होंगे बेटा, ठीक है। तो इक्वल होंगे तो इनका मतलब इसका डिफरेंस क्या होगा, जीरो। तो क्या होगा मेरे बच्चे, जीरो। तो यहाँ से पी क्यू जो आएगा आपका, ये आएगा जीरो का स्क्वायर और ये आ गया आपका Y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो रूट से ये हट गया तो Y two minus Y one बचा। लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि वाई टू की वैल्यू छोटी हो, वाई के वन की बड़ी हो, है ना, तो माइनस में आएगी फिर तो डिस्टेंस तो माइनस में ना आए, तो हम क्या करते हैं, मोड लगा देते हैं कि डिस्टेंस माइनस में नहीं आनी चाहिए, ओके। और बेटा सेकंड पार्ट के लिए सिमिलरली करके पी क्यू इक्वल क्या लिख देंगे, यहाँ पर Y two minus Y one है तो यहाँ क्या आ जाएगा आपका बच्चे, X two minus X one का मोड आ जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है आपका प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ। बट देखिए बच्चों, find a point on the X axis, तो एक्स एक्सिस पर पॉइंट आपने लेट कर लिया भैया, क्या होगा आपका K comma zero, okay, X axis पर कोई भी point K comma zero, which is equidistant from the points, यानी ये मैंने बी ओ सी मान लिया बेटा, सेवन कॉमा सिक्स को बी मान लिया और बेटा आर सी लेट कर लिया थ्री कॉमा फोर को। ये टेंथ क्लास का क्वेश्चन है आपका। उसने कहा है जो एक्स एक्सिस पर पॉइंट है यानी कि ए हमारा, तो वो बी से और सी से इक्विडिस्टेंट, इक्विडिस्टेंट मतलब इक्वल दूरी पर। तो आप देखिए A B equals to A C, चाहे आप ए बी नाप लीजिए ए सी नाप लीजिए, दोनों बराबर होंगे। तो ए को मैंने बेटा एक्स वन वाई वन मान लिया और बी को मैंने क्या माना बेटा एक्स टू वाई टू, और सी को भी एक्स टू वाई टू लूंगा राइट साइड में, ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर मैंने क्या किया बेटा, X two minus X one यानी कि सेवन माइनस के का होल स्क्वायर और बेटा सिक्स माइनस क्या बेटा आपका जीरो का भी होल स्क्वायर और इक्वल्स टू में ए सी, ए सी वाली वैल्यू ली तो क्या है बेटा आपका फोर माइनस क्या है आपका, अच्छा फोर नहीं, पहले आप एक काम कर लो एक्स वाली वैल्यू ले लो तो थ्री माइनस सेवन का होल स्क्वायर और बेटा फोर माइनस सिक्स का भी होल स्क्वायर, और उसके बाद स्क्वायरिंग कर दीजिए जिससे कि क्या हट जाए आपका रूट हट जाए दोनों तरफ का। तो फाइनली ये सेवन माइनस के का होल स्क्वायर बचा आपका, ये थर्टी सिक्स हो गया और सामने बेटा सेवन में से थ्री गया तो कितना फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, और बेटा फिर प्लस माइनस टू का स्क्वायर कितना है आपका बेटा फोर, तो ये ट्वेंटी हो गया। अगर आप ध्यान से देखें इसको तो ये कितना हो गया बेटा आपका ट्वेंटी हो गया। फोर का स्क्वायर कितना है आपका बेटा सिक्सटीन, और ये कितना है बेटा आपका ये, ठीक है। ध्यान से देखते रहो अभी। देखिए लेकिन यहाँ पर एक मिस्टेक हो गई छोटी सी, अभी ध्यान से देखना। यहाँ पर ये वाली वैल्यू मैंने ए सी के प्लेस पर बी सी ले ली, तो ये कोई नहीं, कोई इशू नहीं है। ये लो मैं एकदम सही कर देता हूँ, फटाफट करेक्ट कर देता हूँ, देखिएगा आप ध्यान से बेटा। ये वाली वैल्यू है ना, यही तो गड़बड़ कर रही है आपकी, तो देखिएगा आप इसमें कोई इशू नहीं है बेटा, ध्यान से देखना है इसमें ना। क्या आ रहा है बेटा आपका equals to A C, A C है ना, तो क्या आएगा बेटा आपका के माइनस थ्री का होल स्क्वायर और प्लस बेटा आपका फोर माइनस जीरो का भी होल स्क्वायर। तो अब ये क्या बचा बेटा आपका, ये बचा आपका के माइनस थ्री का भी होल स्क्वायर और प्लस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। तो अब इसका होल स्क्वायर खोल दो बेटा मैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो क्या हुआ A square plus B square minus two into A into B, और जबकि ये आपका अभी प्लस थर्टी सिक्स ही ले रहा हूँ और इक्वल्स टू में भी आपका ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो A square plus B square minus two into A into में बी और plus sixteen as it is. तो के स्क्वायर से आपका के स्क्वायर कैंसिल बेटा, ये आपका हो गया फोर्टी नाइन, और जबकि ये आपका फोर्टीन के और प्लस थर्टी सिक्स और इक्वल्स टू में बेटा आपका नाइन और माइनस का सिक्स के और बेटा आपका अगर बात करें प्लस का सिक्सटीन। तो अब ध्यान से देखना इसमें कि इसकी कैलकुलेशन कैसे कर रहा हूँ मैं। ये फोर्टी नाइन थर्टी सिक्स इन सबको यहीं रखा मैंने और नाइन को उधर ले गया लेफ्ट में। देखिए फोर्टी नाइन नाइन इधर आकर माइनस, और ये बेटा आपका थर्टी सिक्स और ये सिक्सटीन इधर आकर माइनस, और माइनस सिक्स के तो है ही इधर, और राइट में जाकर ये फोर्टीन के आपका प्लस बेटा। तो देखिए कितना बचा आपका ट्वेंटी और ये कितना बचा फोर्टी, फोर्टी और ट्वेंटी कितना हुआ सिक्सटी, और फोर्टीन में से सिक्स गया तो कितना बचा बेटा आपका एट के। अब फोर टू ज़ा और फोर से इसको कट करेंगे तो फिफ्टीन, तो फिफ्टीन बाई टू आपकी किसकी आ गई के की वैल्यू। बट के की वैल्यू नहीं पूछी थी आपसे, पूछा था पॉइंट ऑन एक्स एक्सिस, तो एक्स एक्सिस पर भाई पॉइंट क्या है आपका, तो क्या था के कॉमा जीरो, तो के की वैल्यू कितने अब आपके fifteen by two comma zero आ गई आपकी। अब देखिए स्टूडेंट्स में क्या कहा है, find the slope of a line, एक लाइन का स्लोप फाइंड कीजिए which passes through the origin, जो कि ओरिजिन से पास हो रही, जो कि ओरिजिन से पास हो रही है, and the mid point of the line segment joining the points, और इन दोनों के मिड पॉइंट से एक ऐसी लाइन जो कि पी और बी के, पी और बी आप एस ए सेलेक्ट कर लीजिए, आप प्रॉपर फिगर बनाने की जरूरत नहीं है, आप देखिएगा जीरो कॉमा माइनस फोर और क्या है बेटा आपका बी क्या है बेटा आपका एट कॉमा जीरो, ठीक है।
अब एक कोई लाइन है जो कि इन दोनों के मिड पॉइंट से, मिड पॉइंट इन दोनों का क्या हो गया बेटा आपका, इनका मिड पॉइंट मान लीजिए एम हो गया, ठीक है। और ओरिजिन से ओरिजिन आप यहाँ मान लीजिए ये आपका ओरिजिन हो गया, ठीक है। ओ एम से जो पास हो रही है उसका स्लोप बताना है आपने बेटा, जो कि किससे पास हो रही है, ओ एम से। तो आप देखिएगा एम के बारे में मैंने लिखा M is a mid point, है ना बच्चे, M is a mid point of of P Q, Q लिख दिया मैंने बाय the way, आपका है क्या पी बी। तो आप ध्यान से देखिएगा एम, एम के पॉइंट्स क्या होंगे बेटा आपके, X one plus X two by two comma Y one, Y one plus Y two by two, okay. तो देखिएगा एम, एम का आ रहा है बेटा आपका zero plus eight upon two और minus four plus zero upon two. तो कुल मिला के एट को डिवाइड किया आपने बेटा टू से तो फोर आया, और माइनस फोर को डिवाइड किया तो माइनस का टू आया, ठीक है। तो ये एम के आपके पॉइंट्स आ गए बेटा फोर कोमा माइनस टू। अब आपको स्लोप चाहिए ओ एम का, तो slope of O M, slope of O M, O M का स्लोप बेटा आपका Y two minus Y one और X two minus X one, but X one Y one अब किससे लेंगे बेटा हम, ये एक्स वन वाई वन और ये क्या है बच्चे आपका एक्स टू और वाई टू। तो आप देखिएगा, अब देखिए student six question, without using the Pythagoras theorem, Pythagoras theorem का यूज नहीं करना है आपने। शो that the points, ये पॉइंट्स दे रखे हैं आपको थ्री पॉइंट्स, ठीक है, are the vertices of right angle triangle, ठीक है। हमने बिना पाइथागोरस का यूज किए हमने क्या प्रूफ करना है कि राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टिसेस है। तो आप क्या करेंगे इसमें, आप सबसे पहले ना slope of A B find कर लीजिए। ए आपने मान लिया फोर कोमा फोर और बी आपने मान लिया बच्चे थ्री कोमा फाइव, ओके। तो अब आप देखिएगा क्या होगा, Y two minus Y one upon में आपका X two minus X one. तो क्या आ रहा है आपका Y two minus Y one, Y two आपका कितना है, ये देखिए आपका ये एक्स टू वाई टू और ये क्या बच्चा आपका एक्स वन और वाई वन। तो ऊपर आ रहा है फाइव माइनस फोर और नीचे आ रहा है थ्री माइनस फोर, तो ऊपर आया बच्चे आपका वन, नीचे आया माइनस वन, या आप कह सकते हैं पूरा माइनस वन आ गया। अब आप क्या करेंगे, स्लोप ऑफ बी सी यानी थ्री कॉमा फाइव और सी, सी के प्लेस पर गया minus one comma minus one, बिल्कुल इसी तरह से आप निकालेंगे। डायरेक्ट वैल्यू पुट कर रहा हूँ मैं, माइनस वन माइनस फाइव और नीचे माइनस वन माइनस थ्री, तो कितना है आपका माइनस का सिक्स और नीचे माइनस का फोर। तो आप देखेंगे पाएंगे कि क्या आ रहा है आपका थ्री बाई टू। अब बिल्कुल इसी तरह से स्लोप ऑफ ए सी या सी ए, ए क्या है आपका फोर कॉमा फोर और जबकि सी सी क्या है आपका minus one comma minus one. तो आप देखिए माइनस वन माइनस फोर और नीचे भी क्या आ रहा है आपका X two minus X one यानी माइनस वन माइनस फोर, तो ऊपर नीचे की डिजिट सेम है तो वन आ गया आपका। अब जब ये वन आ गया तो आप देखेंगे कि इसमें आपका कौन सा स्लोप, जो पहला स्लोप है यानी स्लोप ऑफ ए बी और इंटू आप क्या कर लीजिए स्लोप ऑफ ए सी। तो क्या था माइनस वन इंटू वन कितना आ गया माइनस वन। और जब दो लाइन का स्लोप क्या आ जाता है बच्चे आपका, कैसा आता है माइनस वन आता है उनका प्रोडक्ट। दो लाइन के स्लोप का प्रोडक्ट क्या आता है माइनस वन। तो इसका मतलब क्या होता है आपका कि वो दोनों एक दूसरे के, यानी ए बी जो है परपेंडिकुलर है किसके आपका ए सी के। तो अब हम लिखेंगे हैंस जो हमने ए बी सी माना एक तरह से कि भैया triangle A B C is a right angle triangle. क्या आ गया बेटा आपका राइट एंगल्ड ट्राइंगल। अब देखिए नेक्स्ट आपका question number seven, find the slope of the line. Line का स्लोप निकालिए which makes an angle of thirty degree with the positive direction of y axis measured anti clockwise. एक लाइन है बच्चों, उसने एक लाइन दी है, ठीक है, और उसके बारे में क्या कहा है कि पॉजिटिव वाई एक्सिस से कितने डिग्री के एंगल बना रही है वो लाइन आपकी, पॉजिटिव वाई एक्सिस से कितना बना रही है थर्टी डिग्री। तो आप ध्यान से देखिएगा कि क्या कर रहा हूं मैं इसमें आपका, ये आ गया आपका, ये लाइन है आपकी जो ग्रीन वाली आपको दिखाई दे रही है, और ये वाई एक्सिस से थर्टी डिग्री बना रही है। कितना बना रही है बच्चों वाई एक्सिस से थर्टी डिग्री का एंगल बना रही है, ठीक है। लेकिन हमें तो एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से चाहिए, तो आप देखिए ये थर्टी, तो ये वर्टिकली अपोजिट एंगल से ये भी कितना हुआ आपका थर्टी, और ये आपको पता है नाइन्टी। और अगर मैं कहूँ एक्सटीरियर एंगल हो गया आपका, थीटा जो है क्या हो गया एक्सटीरियर एंगल, तो ये इन दोनों के सम के इक्वल हो गया, यानी कि नाइन्टी प्लस थर्टी कितना बच्चा आपका वन ट्वेंटी डिग्री। और स्लोप का है ना, तो एम इक्वल्स टू क्या होता है आपका टेन थीटा, और थीटा के प्लेस पर क्या लिखा है आपका बच्चे, उसने लिखा है वन ट्वेंटी डिग्री जो आ रहा है, कहने का मतलब ये। तो आप क्या करेंगे tan one eighty minus sixty इसको लिख सकते हैं, और ये सेकंड क्वाड्रेंट में जाएगा, नहीं माइनस का वो टेन सिक्सटी डिग्री, यानी माइनस का कितना बच्चा आपका रूट थ्री, तो ये आंसर हो गया। Find the value for of x for which the points, ये दे रखे आपको आर कोलिनियर। तो मैंने कहा था ना, इसको आप ए मान लीजिए, इसको आप बी, इसको आप सी। तो ये अगर एक ही लाइन पर लाई कर रहे हैं सपोज it, ऐसा जरूरी नहीं कि बी आपका ये पहले आ रहा हो, हो सकता है कि ए यहाँ हो, सी यहाँ हो, ठीक है, और बी यहाँ हो, और भी कंडीशंस हो सकती है, खैर है ना, लेकिन ये छोड़िए, होंगे एक ही लाइन में। तो जो डायरेक्शन आपकी ए बी की होगी वही आपकी बी सी की होगी। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, यानी कि slope of, slope of A B लेंगे बच्चों, और इक्वल्स टू में क्या लिखेंगे हम बेटा, स्लोप ऑफ बी सी। हम ऑलरेडी कर चुके हैं इस टाइप का क्वेश्चन। तो देखिए ए बी का स्लोप क्या आ रहा है, one minus minus plus one, और नीचे आपका टू माइनस एक्स। और जबकि बेटा बी सी का क्या आ रहा है, फाइव माइनस वन, और नीचे क्या आ रहा है आपका फोर माइनस टू, तो ऊपर टू और नीचे आपका टू माइनस एक्स हो गया और सामने बेटा आपका फोर अपॉन में टू, टू से टू कट क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हुई तो आपका ये two equals to two two ज़ा फोर आपका और माइनस का टू एक्स, लेफ्ट में आकर क्या हो जाएगा बेटा आपका प्लस का टू एक्स और ये फोर माइनस टू यानी कि two x is equals to two. Finally x equal बेटा आपका क्या आ गया, वन आ गया, simple. Question number nine, without using distance formula, distance फॉर्मूले का यूज नहीं करना है, शो करना है कि जो फोर पॉइंट्स हैं आपके are the vertices of parallelogram, कि जो फोर पॉइंट्स हैं क्या है आपका पैरेललोग्राम के वर्टिसेस है। तो आप देखिएगा अगर ये एक पैरेललोग्राम होगा कोई भी इस टाइप का, तो वैसे हमने रफली बना लिया पैरेललोग्राम, ठीक है। तो आप देखिए ए, ए के points minus two comma minus one और बी के पॉइंट्स आपके फोर कॉमा ज़ीरो और सी के पॉइंट्स आपके कितने हैं थ्री कॉमा थ्री, जबकि डी, डी के पॉइंट्स आपके कितने हैं माइनस थ्री कॉमा टू। तो, तो आपको पता है अपोजिट साइड इक्वल होती है, लेकिन डिस्टेंस फॉर्मूले का यूज़ करने से उसने मना कर दिया है, ठीक है। तो जब डिस्टेंस फॉर्मूले का यूज़ करने से उसने मना कर दिया है तो अब हम क्या करने वाले हैं, आप देखिएगा कि इसके जो डायगोनल्स होते हैं ना, अगर ये पैरेललोग्राम है तो वो बाइसेक्ट करेंगे। क्या करेंगे बच्चों, बाइसेक्ट करेंगे, यानी कि क्या ए और सी का जो मिड पॉइंट होगा वो क्या होगा आपका ओ होगा, जबकि बी और डी का जो मिड पॉइंट होगा वो भी क्या होना चाहिए ओ। तो हम मिड पॉइंट्स निकाल रहे हैं किसके, ए सी का। तो आप देखिएगा बच्चे, हम फाइंड कर रहे हैं mid point of A C. तो ए सी का मिड पॉइंट आप निकाल ले तो minus two plus three upon two और माइनस वन, ये रहा देखिए माइनस वन और थ्री, माइनस वन और थ्री अपॉन टू। तो कुल मिलाकर ये कितना है आपका बच्चे, थ्री में से टू गया वन, वन बाई टू और कॉमा थ्री में से वन गया टू, टू में से टू से टू को डिवाइड किया तो कितना है आपका वन। तो ये पॉइंट आ गया आपका, ठीक है, ए सी का मिड पॉइंट। अब हम लिख रहे हैं बेटा mid point of B D, तो हम निकाल रहे हैं इसमें mid point of B D. तो आप देखिएगा बी डी का मिड पॉइंट तो minus three plus four upon में टू, जबकि टू प्लस जीरो अपॉन में टू। ओके, तो देखिएगा क्या आ रहा है आपका, ये फोर में से थ्री गया वन, वन बाई टू और जबकि टू बाई टू यानी कि वन। तो आप देखिए दोनों पॉइंट्स, ये पॉइंट भी और ये पॉइंट भी क्या है, सेम है। तो हम लिखेंगे मिड पॉइंट है ना, mid point of A C and B D are mid points of A C and B D are coincide, यानी कि क्या एक के ऊपर एक है ये, ठीक है। तो हम लिखेंगे बस अपना hence A B C D, A B C D is a parallelogram. क्यों? क्योंकि ये एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं, डायगोनल्स इसके और जब डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं तो क्या होता है, पैरेललोग्राम होता है।
Question number ten, find the angle between x axis and the line joining the points, ये दे रखे हैं आपको, है ना। तो आप ध्यान देना बेटा, एक्स एक्सिस से जो एंगल बनता है ना, ठीक है, वही तो स्लोप में यूज होता है। तो इसका मतलब क्या हुआ आपसे, टेन थीटा इक्वल, और यहाँ टू पॉइंट फॉर्म लगा देंगे हम, यानी कि क्या बेटा आपका tan theta equals to y two minus y one upon में x two minus x one. ये थीटा कौन सा है जो कि एक्स एक्सिस से पॉजिटिव डायरेक्शन में बनता है, वह थीटा है। तो आप देखिएगा टेन थीटा इक्वल्स टू में ये x, x one y one और ये बच्चे एक्स टू और वाई टू। तो आप देखिए y two minus y one यानी minus two minus minus plus one और नीचे आपका बेटा फोर माइनस थ्री। तो यहाँ पर आपका टेन थीटा इक्वल्स टू में माइनस वन अपॉन वन यानी कितना है आपका माइनस का वन। तो ये वैल्यू तो आप जानते हैं कि ये वैल्यू किसकी होती है, फोर्टी फाइव डिग्री यानी पाई बाई फोर की वैल्यू होती है। बट यार ये माइनस आ रहा है ना, तो दोनों तो टेन से टेन कैंसिल नहीं होगा। तो माइनस हटाने के लिए आप सेकंड क्वाड्रेंट में इसको ले जाइए, तो सेकंड क्वाड्रेंट में आपका क्या आएगा, pi minus pi by four, क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में आप जानते हैं कि टेन पाई माइनस थीटा क्या होता है, माइनस, तो ये माइनस इसमें रिकवर हो गया आपका, ठीक है। अब टेन से टेन गया तो थीटा इक्वल जो दिखाई दे रहा है आपको वो आ गया, तो फोर वन सा फोर, फोर पाई में से वन पाई गया तो थ्री पाई बाई फोर, ये हमारा फाइनल आंसर हो गया बच्चों। देखिए question number eleven, the slope of a line is double of the slope of another line. एक लाइन का स्लोप जो है वो दूसरी लाइन का क्या है, डबल है बेटा। If tangent of the angle between them is one by three, यानी टेन थीटा की वैल्यू दे रखी है उन दोनों के बीच की, तो स्लोप्स निकालना है लाइंस का। तो आप देखिएगा आपने लेट कर लिया बेटा कि एम वन इक्वल्स टू तो एम, तो एम टू इक्वल क्या हो जाएगा आपका टू एम, क्योंकि एक स्लोप दूसरे का डबल है। तो आप जानते हैं कि भाई टेन थीटा का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है आपका बेटा, M two minus M one और अपॉन में आपका one plus M one is to M two. Value रख दीजिए यहाँ पर, टेन थीटा की वैल्यू कितनी है बेटा वन बाई थ्री, और जबकि एम टू की वैल्यू कितनी है टू एम और माइनस एम वन की एम, नीचे भी आप यही कीजिए एम और इंटू में टू एम। तो फाइनली यहाँ से ये मोड हटेगा तो ये प्लस माइनस का वन बाई रूट थ्री आ गया, और सामने क्या बचा आपका टू एम में से वन एम गया तो एम, और नीचे आपका कितना आ गया one plus two M square. अब हम क्या करने वाले हैं बच्चे, एक बारी पॉजिटिव साइन और एक बारी क्या आपका नेगेटिव साइन। तो हमने क्या किया, टेकिंग टेक पॉजिटिव साइन, तो जब हम पॉजिटिव साइन लेंगे तब कैलकुलेशन, और दूसरा इधर क्या होगा, टेकिंग नेगेटिव साइन। तो आप देखिए पॉजिटिव साइन यानी प्लस का वन बाई थ्री ले रहे हैं और सामने क्या ले रहे हैं बेटा, m upon one plus two m square. तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो गई आपकी। तो यहाँ से आया two m square plus one और इक्वल्स टू में आपका थ्री एम। तो टू एम स्क्वायर माइनस का थ्री एम और प्लस का आपका बेटा वन इक्वल्स टू में ज़ीरो। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गई आपकी, ठीक है। तो टू के मल्टीप्लाई यहाँ वन से करेंगे यानी टू वन ज़ा टू, टू कैसे फैक्टर प्लस करके थ्री आए, तो क्या होगा आपका बेटा, आपको पता है टू और वन हो गए, तो ये आपने लिख दिया। अब आप देखिएगा इसमें यहाँ से आप क्या करेंगे बेटा, कॉमन लेंगे तो टू एम कॉमन आ रहा है आपका, तो क्या बचा एम माइनस वन, और माइनस वन कॉमन लेकर यहाँ पर भी एम माइनस वन बच रहा है आपका, तो एम माइनस वन पूरे में से कॉमन ले लीजिए आप इसमें, तो यहाँ क्या बचा टू एम माइनस वन। जब आप इनको अलग अलग जीरो पुट करेंगे तो एम की वैल्यू या तो वन आ रही है या एम की वैल्यू बेटा यहाँ से आएगी वन बाई टू, ओके। तो जब एम की वैल्यू वन और वन बाई टू आएगी तो आप इस हिसाब से देखेंगे तो बेटा यहाँ क्या होगा, आप ध्यान से देखिएगा, टू एम कितना होगा यानी एम टू, तो टू एम होगा आपका इसके अकॉर्डिंग टू, जबकि टू एम इसके अकॉर्डिंग क्या होगा बेटा आपका वन, ठीक है, आप समझ सकते हो डबल दोनों का, ठीक है। तो ये कंडीशन, और ये माइनस के वन बाई थ्री वाली आप खुद करेंगे, ठीक है, m upon one plus two m square ये आप खुद करेंगे बिल्कुल इसी तरह जैसे लेफ्ट वाला किया है, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, लाइन पासेस थ्रू, इन दोनों से पास हो रही है, if slope of line is ये दे रखा है, तो ये प्रूफ करना नीचे वाला, तो ये कोई मुश्किल बात नहीं बच्चों। एम इक्वल्स टू क्या होता है आपका y two minus y one upon में बच्चों x two minus x one, ये आपका एक्स वन वाई वन है और ये आपका बेटा एक्स टू और वाई टू है। तो आप पुट कर दीजिए वैल्यूज, तो वाई टू के प्लेस पर क्या आएगा बेटा आपका के और माइनस वाई वन, और नीचे आपका एक्स टू के प्लेस पर एच और माइनस एक्स वन। यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए तो k minus y one equals to में क्या आएगा बेटा आपका m into h minus x one, और यही उसकी चाहत थी, हमने पूरी कर दी, खत्म कहानी। जी देखिए if three points ये दे रखे लाई ऑन अ लाइन, यानी कि कोलिनियर है, यानी कि क्या होगा आपका, इनके स्लोप्स इक्वल होंगे ए बी और बी सी के जो आप पीछे कर चुके हैं, तो शो ये करना है। तो हाँ ये शो वाले में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, तो ज़रा ध्यान से देखेंगे बच्चों इनको, है ना। तो देखिएगा आप इसमें यहाँ पर कॉन्सेप्ट वही रहेगी आपकी कि क्या स्लोप ऑफ ए बी है ना, ये ए बी बच्चे और ये सी, और इक्वल्स टू में क्या रहेगा आपका बेटा स्लोप ऑफ बी सी। तो आप देखिएगा पूरे कंसंट्रेशन से कि स्लोप ऑफ ए बी में आपका क्या आ रहा है बी माइनस जीरो और अपॉन में आपका बच्चे ए माइनस एच।
और इक्वल्स टू में बी सी में देखिए क्या आएगा, के माइनस बी, अब तो ये आपको आदत हो गई होगी, और ज़ीरो माइनस ए। अब आप क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे। तो जब आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आपका क्या आएगा, आप ध्यान से देखिएगा, ए की कैसे होगी तो ए के, फिर ए की बी से होगी तो माइनस ए बी, फिर एच की केस होगी तो माइनस एच के, और फिर माइनस माइनस प्लस एच की बी से होगी तो बी एच, और इक्वल्स टू में आपका माइनस का A B, minus A B से माइनस ए बी आपका कैंसिल हो गया। <clears throat> अब आप देखेंगे ए वाली टर्म बच्चे और बी वाली टर्म आप यहीं रखेंगे, बाकी ये जो एच के है ना इसको हम उधर ले जाएंगे। अब उधर लेकर क्यों गए, क्योंकि यहाँ मुझे पता है कि ए और बी चाहिए लेफ्ट में सिर्फ। अब हम क्या करेंगे, सामने हमें वन चाहिए, तो सामने वन चाहिए तो डिवाइडेड बाई किससे करने वाले हैं हम, पूरी हर एक टर्म को डिवाइडेड बाय एच के, हर एक टर्म को हम किससे डिवाइड करने वाले हैं, एच के से। तो ए के अपॉन एच के और बेटा B H upon H K और इक्वल्स टू में एच के अपॉन एच के। तो आप देखिएगा यहाँ पर एच से एच कैंसिल, यहाँ पर के से के कैंसिल, तो ए अपॉन एच आ रहा है प्लस बी अपॉन के आ रहा है और इक्वल्स टू में वन आ रहा है बेटा आपका। ये सिंपल वे में आपका आ गया। देखिए इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है आपका, consider the following population and year graph, ठीक है। Find the slope of the line A B and using it. A B का स्लोप फाइंड कीजिए, उसका यूज कीजिए। क्या किसमें, find what will be the population in the year 2010। तो आप देखिए 1985 में ये क्या, ये इतनी आपकी क्या है पॉपुलेशन है 92 करोड़ और 1995 में 97 करोड़ है। तो यहाँ कहीं सी मान लीजिए बच्चों, सी, तो ये जो सी होगा इसमें क्या कह रहा है, 2010 की बात कर रहा है और कितनी पॉपुलेशन होगी हमें नहीं पता, हमने के मान ली, ठीक है, के करोड़। अब ध्यान से देखना बच्चों इसमें बिल्कुल कंसंट्रेशन से, यहाँ वही कॉन्सेप्ट आपकी अप्लाई होगी कि स्लोप ऑफ क्या बेटा आपका स्लोप ऑफ ए बी और इक्वल्स टू में क्या होगा बच्चों आपका स्लोप ऑफ बी सी। हाँ बिल्कुल कोलिनियर है ना इसलिए। तो स्लोप ऑफ ए बी में मैं क्या कर रहा हूँ बेटा, 97 माइनस में 92 और नीचे बच्चे आपका 1995 माइनस 1985 और इक्वल्स टू में बी सी वाले के लिए देखिएगा के माइनस नाइन्टी सेवन और अपॉन में क्या आएगा बेटा आपका, आप अगर देखेंगे तो अपॉन में आपका आ रहा है बच्चे टू थाउज़ेंड टेन और माइनस में नाइनटीन नाइनटीन फाइव, ओके। तो अब देखिए ऊपर नाइन्टी सेवन में से नाइन्टी टू गया तो कितना बचा आपका फाइव, और नीचे आपका ये टेन और सामने आपका बेटा के माइनस नाइन्टी सेवन और नीचे आपका बचेगा बेटा ये फिफ्टीन, कितना बचेगा आपका ये फिफ्टीन। तो अब देखिएगा फाइव वन ज़ा फाइव टू ज़ा, अब आप यहाँ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्या आ रहा है आपका बेटा टू के और नाइन्टी सेवन से कर लीजिए टू के मल्टीप्लाई तो कितना आ जाएगा बेटा आपका ये वन नाइन्टी फोर और इक्वल टू में आपका कितना आ रहा है फिफ्टीन। अब ये उधर जाकर क्या आ जाएगा आपका प्लस हो जाएगा, तो आप देखिएगा कि क्या होगा बेटा आपका उधर जाकर आपका ये प्लस हो जाएगा तो वन नाइन्टी फोर आपका प्लस, तो टू के इक्वल्स टू में आपका ये कितना आ रहा है बेटा, आप ध्यान से देखिए, अलग से नोटिस कर लीजिए, टू ज़ीरो नाइन है ना। अब आप इसको टू से डिवाइड करेंगे तो टू से डिवाइड करके आ रहा है बेटा आपका one zero four point five, इतने करोड़ पॉपुलेशन हो जाएगी कब टू थाउजेंड टेन में।